हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे हिंडनबर्ग की, और ये आज ही की सवेरे की जो है एक काफ़ी गर्म चर्चा यहाँ पर चल रही है। Adani के बाद कौन हो सकता है, रिपोर्ट को आप देख सकते हैं। और सबसे पहले अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर तो हमारे चैनल को ऐसी जानकारी के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लें। शाम को डिटेल में हम कई adani group के शेयरों के ऊपर भी टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे। यहाँ पर जो है हिंडनबर्ग के बारे में कई लोगों को पता ही है, इसको आप हेडलाइन को देख सकते हैं कि हिंडनबर्ग रिपोर्ट अगेन, भारत में कुछ बड़ा होने वाला है। हिंडनबर्ग की चेतावनी, अब किसकी बारी, मतलब कि Adani के बाद अब किसकी बारी हो सकती है। और आपका इसके बारे में क्या ख्याल है नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं दोस्तों। क्या कहना है, क्या कुछ और किसी और कंपनी के ऊपर या फिर किसी और चीज़ के ऊपर ये किसके ऊपर बोल सकते हैं कि यहाँ पर आप देखें तो हिंडनबर्ग ने चेतावनी दी है कि भारत में कुछ बड़ा होने वाला है, और हालांकि शॉर्ट सेलर ने ज़्यादा डिटेल शेयर नहीं किया है। ये ऐसा ही करते हैं, मतलब कि एक हिंट दिया है अभी इन्होंने। और इसके चेतावनी को लेकर माना जा रहा है कि Hindenburg Research किसी भारतीय कंपनी के बारे में एक बार फिर बड़ा खुलासा करने वाला है। कौन सी वो कंपनी हो सकती है, नीचे कमेंट ज़रूर करें, अपनी राय भी ज़रूर दें दोस्तों। अमेरिकी short seller firm Hindenburg Research तो याद ही होगा, अब उसने एक और ऐलान करके हैरान कर दिया है। शनिवार की सुबह यानी कि आज सुबह सुबह जो है ये एक धमाका किया है उसने, और ये काफ़ी गर्म मुद्दा अभी बना हुआ है बाजार के अंदर। सुबह जो है एलन मस्क के स्वामित्व वाली यानी कि एक्स पर पोस्ट करते हुए अमेरिकी कंपनी ने भारतीय कंपनी से जुड़े एक और बड़े खुलासे का संकेत दिया है। अपनी पोस्ट में Hindenburg Research ने लिखा है कि भारत में जल्द ही कुछ बड़ा होने वाला है। क्या बड़ा हो सकता है वो हम आगे इसका जब वक्त बताएगा। हालांकि किस बारे में और क्या बड़ा होने वाला है इस बारे में हिंडनबर्ग ने कोई खुलासा नहीं किया है। कंपनी के इस पोस्ट को लेकर माना जा रहा है कि Hindenburg Research किसी भारतीय कंपनी के बारे में एक बार फिर बड़ा खुलासा करने वाला है। जनवरी 2023 में Hindenburg Research ने gautam adani के Adani समूह पर निशाना साधते हुए एक रिपोर्ट जारी की थी और इस रिपोर्ट ने हड़कंप मचा दिया था, क्योंकि हिंडनबर्ग ने adani group पर कई गंभीर आरोप लगाए थे। वहीं Hindenburg Research रिपोर्ट के आते ही adani group के सभी शेयरों में तगड़ी गिरावट हुई थी और gautam adani दुनिया के दो नंबर अरबपति बनने के बाद छत्तीसवें नंबर पर खिसक गए थे, क्योंकि इनकी संपत्ति में रिकॉर्ड गिरावट दर्ज की गई थी। 86 अरब डॉलर घट गई थी वैल्यूएशन। तो adani group पर 24 जनवरी 2023 को रिपोर्ट आने के बाद सभी शेयरों में भारी गिरावट आई थी, जिसके बाद कंपनी के वैल्यूएशन में भी तेज़ी से गिरे थे। आलम यह रहा कि adani group की वैल्यूएशन कुछ ही दिनों में 86 अरब डॉलर घट गई थी। शेयर प्राइस में भी इस भारी गिरावट ने बाद समूह बाद में जो है समूह के विदेश में लिस्टेड बॉन्ड की भी भारी बिक्री हुई थी।
और काफ़ी ज़्यादा मतलब कि ये असर हुआ था adani group के ऊपर अगर बात करें तो। और आगे देखते हैं कि सेबी ने हिंडनबर्ग को जारी किया था नोटिस। तो इस साल जून में Hindenburg Research ने एक बार फिर चर्चा में आया था जब उसने खुलासा किया कि पूंजी बाजार नियामक सेबी ने उनके खिलाफ भारतीय नियमों के उल्लंघन का आरोप लगाते हुए एक नोटिस जारी किया था। यह घटनाक्रम एक महत्वपूर्ण मोड़ साबित हुआ क्योंकि Hindenburg Research ने पहली बार अपनी रिपोर्ट में कोटक बैंक की स्पष्ट रूप से पहचान की। नतीजन इस खुलासे के कारण कोटक बैंक के शेयर मूल्य में भी जो है उल्लेखनीय गिरावट आई, जो शुरुआती कारोबारी सत्र में जून के बाद सब अपने सबसे निचले स्तर पर पहुंच गया था। हिंडनबर्ग ने कहा कि भारतीय बाजार नियामक की ओर से 27 जून 2024 को जारी किया गया नोटिस बकवास है और इसे एक पूर्व निर्धारित उद्देश्य को पूरा करने के लिए तैयार किया गया था। यह मतलब कि हिंडनबर्ग का कहना था। उसने कहा कि भारत में सबसे शक्तिशाली व्यक्तियों द्वारा किए गए भ्रष्टाचार और धोखाधड़ी को उजागर करने वालों को चुप कराने और डराने का प्रयास है। आखिर में यहाँ पर देख लेते हैं कि सेबी के नोटिस में हुआ था बड़ा खुलासा। कि सेबी के नोटिस में खुलासा हुआ कि किंगडन कैपिटल ने कोटक महिंद्रा इन्वेस्टमेंट लिमिटेड में महत्वपूर्ण निवेश किया है। यह पता चला कि किंगडन कैपिटल ने हाल ही में आई एक रिपोर्ट से बाजार में आई अस्थिरता का फायदा उठाया। फर्म ने रिपोर्ट सामने आने से पहले Adani एंटरप्राइज लिमिटेड में शॉर्ट पोजीशन स्थापित करने के लिए 43 मिलियन डॉलर आवंटित करके एक रणनीतिक कदम उठाया। और इसके बाद हम आगे यहाँ पर देखते हैं, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा कट रहा है, यहाँ पर देखते हैं कि इसके बाद किंगडन कैपिटल ने इन पोजीशन को सफलतापूर्वक बंद किया कर दिया, जिससे 22.25 मिलियन डॉलर का उन्होंने उनको जो है लाभ भी हुआ था वो शॉर्ट पोजीशन बना के। तो ये इसकी जो है पूरी की पूरी रिपोर्ट है। सो, मतलब कि अब किसके ऊपर बिजली गिर सकती है, क्या हो सकता है, ये हम देखेंगे आने वाले समय में, जो कि ये जो है अभी काफ़ी गर्म मुद्दा बना हुआ है, क्योंकि आज सवेरे सवेरे ये जो है ट्वीट किया है और ये हिंडनबर्ग ने खुद ये जो है बात बोली है कि भारत में, India के अंदर अब कुछ बड़ा हो सकता है। क्या होता है वो हम देखेंगे। सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर भी जरूर करें ऐसी जानकारी के लिए दोस्तों। अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर और adani group के अंदर अगर आपकी होल्डिंग है तो कई adani group के शेयरों के ऊपर हम डेली या टेक्नि जो है time to time technical chart के ऊपर एनालिसिस करते हैं, तो सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे चैनल को। वैसे यहाँ पर जो है अब बात शायद मुझे ऐसा लग रहा है कि Adani की नहीं बल्कि कुछ और कंपनी की हो सकती है। अब किसके ऊपर बात करते हैं, क्या बात करते हैं, वो देखना बनता है। सो आज के वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और आपका इस बारे में क्या ख्याल है नीचे कमेंट करना ना भूलें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाई, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.